हेलो गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स वेल मैं पर्दी और आज मैं अभी कहां पे हूं कोई गैस कर सकता है चलो आप सोची तब तक मेरा प्लान हुआ लाइक मेने पहले बोला था कि मैं चंडीगर्ड को शूट करूँगा तो कुछ काम था तो मैं यहां पर आ गया हूं शायद गैस किया नहीं किया में एक बार को दिखा देता हूं सराउंडिंग्स आपकर थोड़ असा टाइम होगा में भी देखें नेशनल फ्लैग लाइट थोड़ी कम है अरली मॉर्निंग का टाइम है और यह ब्यूटिफुल हिल्स ओके गैस हुआ नहीं हो गया हो तो बहुत अच्छा कमेंट में बताईएगा कि आप ने गैस किया यह मेरे बताने पर आपको पता चला वेल मैं अट पैजन शिमला रिज पर हूँ और लाइक मुझे समर हिल जो यूनिवर्सिटी हमार्टन उनिवर्सिटी वहां पर मुझे कुछ काम था तो मुझे यहां पर आना पड़ा तो मैं सोचा कि एक वी लोग इसकी उपर भी बना दिया जाए कि वनना पहले मेरा यही कि चंडीगर को सबसे पहले मैं कवर करूंगा फिनिश करूंगा देन बाकी सिटीज की तरफ मुफ करूंगा वैल इस पार्ट तो इस वी लोग को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको शिमला के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स बताना चाहता हूँ ठीक है देखते हैं जो मुझे नॉलज में था जो मिन अपने फ्रेंड से उन से सुना या मिने इंटरनेट पे पड़ा उसके कॉर्डिंग में बता रहा हूँ ठीक है सेकेंड फैक्ट की बात करता हूँ कि ब्रिटिश रूल से पहले अगर मैं शिमला की बात कर रहा हूँ इस एरिया की बात कर रहा हूँ तो बिफोर ब्रिटिश रूल यहां पे जो नेपालीज थे उनका यहां पे रूल था मतला ही वो यहां पे नेपालीज लोग थे वो यह 90 पसंद लोगों को नहीं पता हो जब आप चंडीगर से शिमला आते हैं तो यहाँ पे आप वाया अपना खुद के ट्रांसपोर्टेशन के थूँ आ सकते हैं जो मारा अपका प्राइविट होगा प्लस पर्बिक ट्रांसपोर्टेशन में आप यहाँ बसे यूज कर सकते हैं और यहाँ पर रेलवे फैसलिटी भी है अमेजिंग ना मगर चंडीगर से नहीं है वो कालका से आपको ट्रेन लेनी पड़ेगी कालका से शिमला के लिए टॉय ट्रेन चलती है जो यूनेस्को के मतलब यूनेस्को ने जिसको वर्ड हैरिटेज डिक्लेर किया तो एक बार त जाती है तो अपकी से रिजर्व रहे तो बैटे रहे ठीक है तो यह थर्ड थर्द है हमारा कि यह जो रूट है लाइक कालकाटू शिम ला य रेल्वे रूट जो ट्रॉय ट्रे इन मिन स्माल ट्रेन ंइसलिट बर यूने टैक्समत्त में वो वह र्ड हेरिटेज इडिकलेर किया UNES को नहीं, then यह हमारे three facts हो गए, fourthTY, fourth fact उसी train स्थे बारे में, तो आप इसको फोर्थ ऐसकोfon कर लिए, ride 3rd sachs के साथ छुए कर लिजीए, क्य उस route में, i. गाल्काटो šaumula route में total, one zero three tunnels आती हैं, amazing like hundred kilometer से कम का, root 1013 tunnels means आपको per kilometer एक टनल दिखने वाली है अमेजिंग ना मैंने बहुत दो ना उस उस रूट को आप शूरली एक बार तो बनता है खुमना दे नेक्स फैक्ट इस एटीन सिक्स्टी फोर में शिम्ला को लाइक समर कैपिटल डिकलियर किया था ब्रिटिश रूल ने 1947 में जो फिनिश वर लाइक 1947 में है में इंडेपेंडेंडेंस मिली उससे पहले ये ब्रिटिश जो यहाँ पे चलता था वो उनका ये समर कैपिटल था इसमर में शिम्ला मतला कि उस पूरे इंपायर के जहाँ पे वो भूल कर रहे थे ये समर कैपिटल था ठीक है यह हमारा ने क्यूँच्रल आई स्केटिंग मिलती है मतलब अगर आप आई स्केटिंग के शोकीन है और आपको नैच्रल आइसकेटिंग का एज्वाइ करना है लुत्व उठाना है तो आपको शिम्ले से ब्स प्लेस कुछ नहीं मिलेगी सौथ एशिया में मैं इंडिया की बाद कर रहा हूं तो इट इस अउनली प्लेस ठीक है जहां पर आपको नैचुरल नाइस स्केटिंग मिलती है यह हमारे नेक्स फेक्ट था नेक्स फेक्ट इस जो इंडियन इंस्टिट ओफ एडवांस टेडी है जो समर हिल से आपको दिख जाएगा मैं आपको कोशिश करूँगा दिखाने की कोई शॉर्ट ट्रिप है यह तो मुझे नहीं पता मैं कितने अरिया को कवर कर पाऊंगा अभी तो जितना भी होगा पॉस शिमला की पहली बिल्डिंग चलिश पहल 1 परफ चन्रा मारा खौकत ऑफ ट्रिश करता है व्यज़गे बिरस्ट इसे चलिट करने कौइशे हैं सउफ एस्ट ईश्या गा यह एंटीवी काफी यूंग तो आप इसके अगर एडवेंचर के लिए आप एडवेंचर के लिए आप बहुत कितना की मर मुठते हैं कि यार हमें तो एडवेंचर चाहिए तो शिम्ला से बेस्ट प्लेस कुछ नहीं लेगा आइसकेटिंग नेचरल और एंटी भी माउंटेन भाई ठीक है यह दो और जो हमारा अरेबियन सी को मिलता है मेंस कि रिज के नॉर्थ साइड से रेइन वाटर ड्रेनेज जो है वो सतलुज रिवर में जाता है और जो बाद में अरेबियन सी अभी आप सुझेगे इस ओके यह क्या फैक्ट होगा मगर जो नेक्स्ट फैक्ट होगा अभी जो मैं बूलूँगा उससे आपको फिर थोड़ी हराणी होगी नॉर्थ का मैंने बता दिया अगर हम साउथ की तरह जाते हैं साउथ रिज के साउथ से जो रेइन वाटर ड्रेनेज होता है वो मिलता है हमारा यमना रिवर मेंस एक सतलुज रिवर नॉर्थ साइड से और साउथ सा की तरफ गया और अगर हम साउथ की तरफ आते हैं तो रेइन ड्रेनेज हमारा कहां गया यमना रिवर में जो हमारा जाता है बेफ बेंगॉल में अब ये फैक्ट इमेजिंग क्यों है इसके लिए आप गूगल मैप्स में जाहिए वापे सर्च की मैप्स में देखिए कि अर इ rudkenies के टानेक्स एस आपको शिम्हा गानाम शिम्हा के बढ़ा यह पदधे है पैसे नहीं पता पता हुए कैसे पढ़ा नहीं पता मैं बता रहुँग ना कि जो शिमला का नाम शिमला शेमला देवी मातः से पड़ा है यह बी मुस्ट बॉस्ति लोकल होंगे उनको यह चीजिज नе पता है और जो सराउंडिंग में रहते हैं अनको धी चीज़ का एडिया होगा ठीक है अब हम आते है है कि लाइक मिन आपको जो फर्स पैक्ट बताया कि जो शिमला है थे लोकेटड है तो आपको उन सेवन हिल्स के नाम पता है नहीं जोंट वरे इस ब्लॉग में ओर कर ठीक है जो आपको मैं बता रहा हूँ अभी बता हूंगा भूंचो अरी फिर्स्ट हिल इस प्रोस्पेक्ट हिल जो वस्टनि शिम्ला में है मैं जाते हैं अर्ण से तो फोस्पेक्टफिल की उपर located है ओके और इसकी उपर आपको कामना देवी टेंपल मिल जाएगा जीक है फि तो second hill है हमारी summer hill, third hill is observatory hill, अगर आप summer hill से ridge की तरफ आते हैं, तो जो first hill आएगी, वो हमारी observatory hill है, summer hill से, HP University से आप ridge की तरफ आ रहे हैं, तो जो next hill आ रही है हमारी, तो वो हमारी observatory hill है, the next hill is Inverum hill, वो अगर आप museums देखने के शौकीन है, तो वहाँ पर जाएए, वहाँ पर आपको museum मिल जाएगा, यह बहुत ही peaceful place है, Inverum hill जाएए, ठीके, museums का enjoy कीजिए, यह हमारी fourth hill है, the fifth hill is the bentonny hill, जो हमारा central shimla का part है, जो हमारा scandal point से जस्ट पहले का आता है, ठीके, वो हमारी bent the sixth hill is Jaku Hill, Jaku Hill हमारी जहां पर हमारा Jaku Temple located है, यह शिम्ला की सबसे highest peak है, सबसे highest hill है, और ऐसा माना जाता है कि Jaku Temple है, वहाँ पर हनुमान जी के, जो मारे Lord Hanuman जी है, उनके footprints मिलेते हैं, वहाँ पर हनुमान जी आये थे, ठीक है, तो यह बहुत प्राचीन मंदिर है वहाँ पर, और जो वहाँ पर statue बनाई है, वह शिम्ला के कहीं पर भी आप देखोगे, वह आपको statue दिख चाहेगी, क्यों हाइस्ट एक तो peak है वो, और अगर मैं statue की बात करता है तो 108 feet उची statue है, मतलब उची height की statue है, तो काफी बड़ी statue बनाई हुई है, तो यहाँ पर आएं, तो वहा मिल जाएक आपको ठीक है, जो अब school में convert हो चुका है, Auckland house, okay, hopes आपको यह information पसंद आई होगी, तो अब हम देखते हैं, हमारे शिम्ले के, like मेरी journey, चंडीगर से, और शिम्ला तकाने के, जिसमें आपको मैं आपका शिम्ला का night view, से माल रोड रिज, और then day view, early morning का view, जो अभी का present है, जो मैंने जस्त पहले बने शूट किया है, वो उसमें मैं दिखा रहा हूँ,